हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा चैप्टर है टेंथ क्लास की home science का आय व्यय और बचत, सेकंड चैप्टर। इस चैप्टर में जितना कंप्लीट किया था अब उसके आगे देखते हैं और इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर भी इसमें सॉल्व कराए हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे चैनल की सारी अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रीय बचत पत्र, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट। पहला है, भारत सरकार के द्वारा प्रारंभ या बचत योजना बहुत पुरानी नहीं है। इस योजना के अंतर्गत छः वर्ष के लिए कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा के अनुसार चाहे जितने रुपए के बचत पत्र जो है खरीद सकता है, किंतु उनके भुगतान का समय निश्चित होता है। निश्चित अवधि के बाद ही सर्टिफिकेट की धनराशि का भुगतान होता है। सेकंड है, या सर्टिफिकेट कोई व्यक्ति अपने नाम से दो व्यक्ति संयुक्त रूप से सहकारी बैंक या रजिस्टर्ड कंपनियां आदि क्रय कर सकती हैं। थर्ड है, ये सर्टिफिकेट क्रय करने के लिए पोस्ट ऑफिस या उसके एजेंट के द्वारा अधिकृत प्रार्थना पत्र भरकर धनराशि के साथ जमा करना पड़ता है। सर्टिफिकेट के साथ पोस्ट मास्टर से एक आइडेंटिटी स्लिप मिलती है। सर्टिफिकेट की अवधि पूरी होने पर धन वापस लेते समय यह स्लिप दिखानी पड़ती है। यदि स्लिप खो जाए तो प्रार्थना पत्र देने पर भुगतान हो सकता है। फोर्थ है, सर्टिफिकेट एक डाकघर से दूसरे डाकघर में स्थानांतरित करवाए जा सकते हैं। स्थानांतरित करवाने के लिए एक निर्धारित फॉर्म होता है, जिसकी दो प्रतियां भरकर एक जगह से सर्टिफिकेट खरीदते हैं और दूसरा जहां स्थानांतरित करवाना होता है, दोनों जगह एक एक प्रति जमा की जाती है, जिस पर क्रेता के हस्ताक्षर होते हैं। सेकंड है, जीवन बीमा। यह योजना सामाजिक सुरक्षा की एक अच्छी योजना है। इसमें प्रीमियम के रूप में मासिक, त्रैमासिक, छमाही अथवा वार्षिक आधार पर निश्चित धनराशि जमा की जाती है। पॉलिसी की अवधि समाप्ति के बाद एक निश्चित समय में जमा धनराशि पर निश्चित लाभांश या बोनस की धनराशि प्राप्त होती है। यदि किसी पॉलिसी धारक की बीच में मृत्यु हो जाती है तो उसके उत्तराधिकारी को या पॉलिसी की पूरी रकम मिल जाती है, जिनसे समय समय पे लाभ प्राप्त किया जा सकता है। जैसे बच्चों की पढ़ाई की योजना है या बच्चों की शादी के लिए योजना है या मनी बैंक पॉलिसी आदि। ये विभिन्न योजनाएं अलग अलग नामों से जानी जाती हैं, जैसे जीवन धारा, जीवन साथी, आशादीप, शिक्षावृत्ति, जीवन मित्र, जीवन सुरभि, आजीवन पॉलिसी आदि। इन बचत योजनाओं में अन्य लाभ मिलने के साथ ही इसमें आयकर में भी छूट मिलती है। जीवन बीमा निगम ने परिवार की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु विभिन्न योजनाएं चला रखी हैं। कुछ प्रमुख योजनाएं निम्नलिखित हैं। पहला है बंदोबस्ती बीमा पॉलिसी, दूसरा है आजीवन बीमा पॉलिसी, तीसरा है निश्चित अवधि पॉलिसी, चौथा है गृह लक्ष्मी योजना, पांचवा है प्रत्याशित बंदोबस्ती बीमा पॉलिसी और छठा है निश्चित अवधि छात्रवृत्ति पॉलिसी आदि। बीमा से लाभ क्या है? बीमा करवाने से निम्नलिखित लाभ होते हैं। बीमाकर्ता की मृत्यु के बाद उसके परिवार को आर्थिक संरक्षण मिलता है। दूसरा है वृद्धावस्था में बचत के धन से आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। तीसरा है इससे अनिवार्य बचत होती है। चौथा है बीमे की राशि कर मुक्त होती है। पांचवा है आवश्यक कार्य और भविष्य की योजनाओं के लिए धन की व्यवस्था हो जाती है। बचत विनियोग के अन्य साधन कौन है? एक है, पहला है सरकारी भविष्य निधि योजना, जिसे जीपीएफ कहते हैं। भविष्य निधि योजना सरकार, सरकारी नौकरी करने वालों की बचत योजना है। इसके अंतर्गत प्रति मास नियम अनुसार कर्मचारी के वेतन से एक निश्चित धनराशि काटकर उसके खाते में जमा कर दी जाती है। इस जमा धनराशि पर उसे एक निश्चित ब्याज की धनराशि प्राप्त होती है। साथ ही इससे आयकर में भी छूट प्राप्त होती है। भविष्य निधि खाते से व्यक्ति बच्चों की शादी, मकान बनवाने, बीमारी में आवश्यकता पड़ने पर ऋण के रूप में धन प्राप्त कर सकता है तथा इस ऋण को वह किस्तों के रूप में फिर अपने खाते में जमा कर सकता है। इस खाते में जमा किया हुआ धन ब्याज सहित कर्मचारी को नौकरी से अवकाश प्राप्त करने के पश्चात दे दिया जाता है। यदि कर्मचारी की सेवा काल में मृत्यु हो जाती है तो इस योजना का जमा धन उसके द्वारा उल्लेख किए गए वारिस को भुगतान कर दिया जाता है। सेकंड है सरकारी सार्वजनिक भविष्य निधि योजना, तो इसका है public provident fund scheme. Bharat सरकार ने यह योजना उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में शुरू की। इस योजना का लाभ कोई भी व्यक्ति उठा सकता है। इसमें निश्चित की गई किस्तों के अनुसार धनराशि स्टेट बैंक ऑफिस इंडिया या किसी शाखा में जमा की जाती है। एक वित्तीय वर्ष में जमा की गई धनराशि जैसे साठ हजार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस योजना में जमा की गई धनराशि पर चक्रवृद्धि ब्याज प्राप्त होता है तथा यह राशि आयकर से मुक्त होती है। व्यापार करने वालों को के लिए यह योजना बहुत लाभकारी होती है। थर्ड है अनिवार्य भविष्य निधि योजना, पीएफ जिसे कहते हैं। सरकारी भविष्य निधि योजना के समान यह योजना गैर सरकारी, अर्ध सरकारी कॉलेज, फैक्ट्रियों के कर्मचारियों पर लागू होती है। इसके सारे क्रियाकलाप सरकारी भविष्य निधि योजना के ही समान होते हैं। Unit trust of India UTI. Unit trust of India बचत करने की एक विश्वसनीय संस्था है। इसकी मासिक आय योजना यूलिप तथा अन्य जमा योजनाओं का लाभ बचत निवेश करके उठाया जा सकता है। यूलिप योजना में बचत कर बचत पर ब्याज के साथ दुर्घटना बीमा का लाभ एवं आयकर बचत का लाभ भी प्राप्त होता है। एक यूनिट की कीमत दस रुपये होती है, परंतु इसका क्रय विक्रय मूल्य बढ़ता और घटता रहता है। सहकारी ऋण समितियां। विभिन्न व्यक्तियों के द्वारा जो सहकारी समितियां बनाई जाती हैं, वे सदस्य से अंश का धन एकत्र करके समिति के सदस्यों को ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराती है। जमा धन किसी उद्योग अथवा व्यवसाय में लगाकर उससे लाभ कमाया जाता है। इस लाभ के अंश समिति के सदस्यों के नियम अनुसार बांटे जाते हैं। आ, सरकारी जो है सहकारी ऋण समितियां विभिन्न व्यक्तियों के द्वारा जो सहकारी समितियां बनाई जाती हैं वे सदस्य से अंश का धन एकत्र करके समिति के सदस्यों को ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराती हैं। जमा धन किसी उद्योग अथवा व्यवसाय में लगाकर उससे लाभ कमाया जाता है। इस लाभ के अंश समिति के सदस्यों के नियमानुसार बांटे जाते हैं। अब कंपनियों के शेयर्स व बॉन्ड्स। बड़ी बड़ी कंपनियां अपने शेयर्स बेचकर उस पर सावधि धन जमा करके उस पर आकर्षण ब्याज देती हैं। अनेक व्यापारिक संस्थान बॉन्ड्स भी निकालते हैं। इस पर निवेश करने वालों को अधिक ब्याज के साथ साथ उन्हें आयकर में भी छूट मिलती है। शेयर्स व बॉन्ड्स पर धन लगाते समय कंपनियों की विश्वसनीयता की विश्वसनीयता की परख कर लेनी चाहिए, अन्यथा जमा किया हुआ धन डूबने का डर रहता है। चिट फंड योजनाएं। इस प्रकार की योजनाएं धन जमा करने वालों को आकर्षक ब्याज देती हैं, किंतु वर्तमान समय में अनेक ऐसी बोगस कंपनियां खुल गई हैं जो कि जमाकर्ताओं को ऊंचे ब्याज का लालच देकर अधिक से अधिक धन जमा करवा लेती हैं और धन मिलने के बाद रातों रात कंपनियां गायब हो जाती हैं। अतः इसके बारे में सही जानकारी प्राप्त करने के बाद ही इन पर धन लगाना चाहिए। महत्वपूर्ण स्मरणीय बिंदु, किसी निश्चित समय के अंदर सेवा या संपत्ति के प्रयोग के बदले से प्राप्त धन को आय कहते हैं। आय किसे कहते हैं? एक निश्चित समय के अंदर सेवा है या संपत्ति के प्रयोग के बदले से जो प्राप्त धन होता है उसी को आय कहते हैं। आय के भेद, आय के जो है भेद है, एक प्रत्यक्ष आय होती है, एक अप्रत्यक्ष आय होती है। मुख्य रूप से गृहिणी तथा गृहस्वामी के द्वारा अर्जित धन ही प्रत्यक्ष आय है। जो गृहस्वामी होती है, गृहिणी होती है, उसके द्वारा जो अर्जित धन होता है वही प्रत्यक्ष आय है। निःशुल्क शिक्षा, निःशुल्क जल तथा विद्युत की प्राप्ति व मनोरंजन आदि के जो हम लोग को सुविधाएं मिलती हैं वो अप्रत्यक्ष आय है। पारिवारिक आय के स्रोत कौन है? परिवार के मुखिया तथा अन्य सदस्यों का जो वेतन है, मजदूरी है, व्यवसाय है, ब्याज से प्राप्त आय है, कृषि व्यवसाय है, पशुपालन, उपहार द्वारा आय आदि इसके अंतर्गत आते हैं। किसी निश्चित अवधि में संबंधित परिवार के द्वारा अर्जित आय के उस अंश को पारिवारिक व्यय माना जा सकता है जो परिवार के विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए व्यय होता है, व्यय हुआ है। पारिवारिक व्यय के प्रकार, एक निश्चित व्यय होता है, अर्ध निश्चित व्यय होता है, आकस्मिक व्यय होता है एवं अन्य व्यय होता है। व्यय को प्रभावित करने वाले तत्व, परिवार में सदस्यों की संख्या कितनी है, परिवार का ढांचा कैसा है, परिवार के सदस्यों की उम्र कितनी है, परिवार का जो स्तर एवं गृहिणियों की दक्षता आदि, ये सब प्रभावित करती है व्यय को। आय का वह भाग जो आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु उत्पादक कार्यों में निवेशित किया जाता है वही बचत कहलाता है। बचत के प्रकार, बचत जो होती है एक ऐच्छिक बचत होती है एवं एक अनिवार्य बचत होती है। व्यक्ति अपनी आय में से कुछ ना कुछ अवश्य बचाता है, इस प्रकार की बचत ऐच्छिक बचत कहलाती है।
अनिवार्य बचत अनिवार्य रूप से सरकार के द्वारा कराई जाती है, जैसे अनिवार्य बचत में आ जाता है आपका जीपीएफ आदि। बचत के लाभ, आकस्मिक संकट में सहायता मिलती है, वृद्धावस्था में सुरक्षा मिलती है, आश्रितों की भी सहायता हो जाती है, आर्थिक लाभ भी मिलता है, जीवन स्तर उच्च करने में मदद मिलती है। बचत विनियोग करने वाली संस्थाएं कौन कौन सी हैं? बैंक है, डाकखाना है, बीमा है, यूनिट ट्रस्ट है, प्रोविडेंट फंड है या बॉन्ड्स आदि। अति लघु उत्तरीय प्रश्न, बजट में बचत करना क्यों आवश्यक है? बजट में बचत करना अत्यंत अनिवार्य है क्योंकि इससे भावी जीवन सुरक्षित रहता है। सेकंड क्वेश्चन है, बैंक के कार्य लिखित हैं। बैंक के क्या कार्य है? बैंक धन विनियोग की प्रमुख संस्था है। बैंक हमें गृह निर्माण करने, व्यवसाय करने आदि हेतु ऋण प्रदान करते हैं। बैंक हमारे जमा किए हुए धन पर ऋण भी देती है तथा हमारे धन की सुरक्षा भी करती है। थर्ड है, बैंक के दो प्रकार के खातों के नाम लिखिए। तो पहला है बचत खाता, दूसरा है चालू खाता। फोर्थ क्वेश्चन है, उपहार चेक क्या है, इससे क्या लाभ है? तो उपहार जो चेक होता है वो विवाह, जन्म आदि के अवसर पर नगद ना देकर जो धनराशि चेक के माध्यम से दी जाती है उसे ही उपहार चेक कहते हैं। फाइव क्वेश्चन है, डाकघर में कौन कौन से खाते खोले जाते हैं? तो डाकघर में बचत खाता, सावधि जमा खाता आदि खोले जाते हैं। कौन से? बचत खाता खोले जाते हैं और सावधि जमा खाता खोले जाते हैं। सिक्स क्वेश्चन है, चेक बुक बनवाने से क्या लाभ होता है? चेक बुक बनवाने से खाता धारक को बैंक नहीं जाना पड़ता है, किसी भी व्यक्ति के माध्यम से पैसा मिल जाता है। सेवन क्वेश्चन है, ट्रेवलर चेक से आप क्या समझती हैं? इसका आंसर है, बैंक में पैसा जमा करके या चेक प्राप्त किया जाता है, इसका उपयोग यात्रा के दौरान किया जाता है। एट क्वेश्चन है, जीवन बीमा के कोई दो लाभ लिखिए। इसका आंसर है, बीमाकर्ता की मृत्यु के बाद उसके परिवार की आर्थिक संरक्षण मिलता है। सेकंड है, बीमे की राशि कर मुक्त होती है। नाइन क्वेश्चन है, रेखांकित चेक किसे कहते हैं व उपहार चेक किन किन अवसरों पर दिए जाते हैं? इसका आंसर है, इस प्रकार के चेक के द्वारा रुपया लेने वाले के खाते में जमा हो जाता है। चेक के बाईं ओर ऊपरी कोने में दो समांतर रेखाएं इस टाइप की खींच दी जाती हैं या अकाउंट पे ओनली लिख दिया जाता है। टेन क्वेश्चन है, आय कितने प्रकार की होती है? आय जो है दो प्रकार की होती है, एक प्रत्यक्ष है, एक अप्रत्यक्ष है। इलेवन क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बचत पत्र क्या है? भारत सरकार के द्वारा प्रारंभ या बचत योजना बहुत पुरानी नहीं है। इस योजना के अंतर्गत छह वर्ष के लिए कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा के अनुसार चाहे जितने रुपए के बचत पत्र खरीद सकता है, किंतु उनके भुगतान का समय निश्चित होता है। निश्चित अवधि के समय ही सर्टिफिकेट की धनराशि का भुगतान होता है। ट्वेल्व क्वेश्चन है, धन जमा करने की दो सरकारी संस्थाओं के नाम लिखिए। तो धन जमा करने की दो सरकारी संस्थाएं हैं, पहला है बैंक और दूसरा है जीवन बीमा निगम।
थर्टीन क्वेश्चन है, पारिवारिक बचत किसे कहते हैं? इसका आंसर है, परिवार की कुल आय में से व्यय को घटा देने के पश्चात जो शेष बचता है उसे ही पारिवारिक बचत कहा जाता है। फोर्टीन क्वेश्चन है, बैंक के बचत खाते एवं चालू खाते में क्या अंतर है? इसका आंसर है, बैंक का बचत खाता बचत के लिए है, जबकि चालू खाता व्यापार के लिए रुपए निकालने व जमा करने के लिए है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, बचत के क्या उद्देश्य हैं? इसके उद्देश्य पहला है, पारिवारिक उत्तरदायित्व की पूर्ति होती है, भविष्य के आकस्मिक संकटों में सहायता मिलती है। थर्ड है, वृद्धावस्था को सुरक्षा मिलती है। फोर्थ है, जीवन स्तर उठाने में सहायता मिलती है। सिक्सटीन क्वेश्चन है, किसान विकास पत्र से आप क्या समझती हैं? किसान विकास पत्र डाक खाने की एक बचत योजना है। किसकी योजना है किसान विकास पत्र? डाक खाने की एक बचत योजना है। इसमें जमा की गई धनराशि आठ वर्ष सात माह में दुगनी हो जाती है। कितने वर्ष में दुगनी हो जाती है? आठ वर्ष सात माह में जो पैसा हम लोग जमा करते हैं वो डबल हो जाता है। सेवनटीन क्वेश्चन है, वाहक चेक किसे कहते हैं वह इसके दो लाभ लिखिए। इसका आंसर है, इसमें केवल धन की मात्रा भरी जाती है। वाहक चेक में किसकी मात्रा क्या भरा जाता है? केवल धन की मात्रा भरी जाती है और खातेदार के हस्ताक्षर होते हैं। इस चेक को कोई भी व्यक्ति बैंक से भुना सकता है। एटीन क्वेश्चन है, बचत के कोई पांच लाभ बताइए। पहला है वृद्धावस्था में सहायता, दूसरा राष्ट्र के विकास में सहायता, जीवन स्तर को उठाने में सहायता व आश्रितों की सहायता व भविष्य के आकस्मिक संकट में सहायता। नाइनटीन क्वेश्चन है, बचत से आप क्या समझती हैं? तो बचत आय का वह भाग जो आवश्यकताओं की पूर्ति है, उत्पादक कार्यों में निवेशित किया जाता है, वो बचत कहलाता है। फिर क्या है कि ट्वेंटी क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष आय और अप्रत्यक्ष आय में क्या अंतर है? इसका आंसर है, गृहिणी व गृह स्वामी के द्वारा अर्जित धन ही प्रत्यक्ष आय है, जबकि अप्रत्यक्ष आय वह आय है जो हमें प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त नहीं होती बल्कि मिलने वाली सुविधाओं से प्राप्त होती है, वही अप्रत्यक्ष आय है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, चेक बुक और पासबुक में अंतर बताइए। पासबुक और चेकबुक। पासबुक प्रत्येक खाते दर को दी जाती है और जो चेकबुक है निश्चित निर्धारित धनराशि खाते में रखने वाले खातेदारों को दी जाती है। सेकंड है, पासबुक के सप्ताह में अधिक से अधिक दो बार धन निकाला जा सकता है। इसमें है कि चेकबुक से प्रतिदिन धन निकाला जा सकता है। थर्ड है, पासबुक खो जाने पर निश्चित मूल्य देकर दोबारा बनवानी पड़ती है या हमेशा चलती रहती है। चेकबुक निर्धारित धनराशि से कम जमा होने पर नहीं दी जाती है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, आय के साधन लिखिए। आय के साधन है परिवार के मुखिया व अन्य सदस्यों की वेतन, मजदूरी, व्यवसाय, ब्याज से प्राप्त आय व कृषि व्यवसाय, पशुपालन, उपहार के द्वारा आदि। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है, बैंक में बचत खाता खोलने के क्या लाभ हैं? इसके लाभ हैं कि बचत का धन सुरक्षित रहता है, आवश्यकता होने पर धन निकाला भी जा सकता है, बचत खाते में जमा धनराशि पर ब्याज भी मिलता रहता है।
ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, बैंक से प्राप्त पासबुक से आप क्या समझती हैं? इसका आंसर है, बैंक में खाता खोलने के बाद हर बचत खातेदार को एक पासबुक दी जाती है, जिसमें बचत बैंक के नियम छिपे छपे रहते हैं तथा खातेदार का नाम है, पता है, खाता नंबर आदि लिखा रहता है। बैंक से धन निकालने अथवा जमा करते समय इस पासबुक को बैंक में जमा किया जाता है, जिसके अंतर्गत जमा धनराशि अथवा निकाली गई धनराशि का उल्लेख किया जाता है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, बजट एवं बचत से आप क्या समझती हैं? बचत सुरक्षित रखने के दो उपाय बताइए। बजट क्रेग एवं रस के अनुसार बजट भूत के व्यय, भविष्य के अनुमानित व्यय और वर्तमान समय की मदों पर निश्चित व्यय का लेखा जोखा है। बचत क्या है? पारिवारिक आवश्यकताओं को पूर्ण करने के पश्चात जो धन बचाया जाता है उसे ही हम बचत कहते हैं। बचत सुरक्षित रखने के उपाय, बचत खाते में पैसा जमा करना, सावधि जमा खाते में पैसा जमा करना। ट्वेंटी सिक्स, डाकघर द्वारा चलाई जाने वाली मुख्य बचत योजनाओं के नाम लिखिए। डाकघर के द्वारा जो चलाई गई योजनाएं हैं, पहला है सावधि जमा खाता, दूसरा है पांच वर्षीय डाक खाना आवर्ती योजना, तीसरा है राष्ट्रीय बचत पत्र, चौथा है डाकघर मासिक योजना, पांचवा है किसान विकास पत्र। ये सब डाकघर के द्वारा चलाई गई योजनाएं हैं। ट्वेंटी सेवन, बैंक में खोले जाने वाले किन्हीं चार खातों के नाम लिखिए। तो बैंक में जो खाते खोले जाते हैं उसमें पहला है बचत खाता, दूसरा चालू खाता, तीसरा सावधि जमा खाता, चौथा है आवर्ती जमा खाता। Twenty eight question, cheque book क्या है? बैंक के चालू खाते अथवा बचत खाते से जमाकर्ता को धन निकालने के लिए चेकबुक दी जाती है। ट्वेंटी नाइन, चेक के प्रकार बताइए। वाहक चेक, आदेशक चेक, रेखांकित चेक, गिफ्ट चेक एवं यात्री चेक आदि हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है यहाँ पे। पहला है, जीवन बीमा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? जीवन बीमा योजना का मुख्य उद्देश्य है बीमा धारक को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना। बीमा धारक को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना। सेकंड क्वेश्चन है, बचत आर्थिक सुरक्षा का साधन है। बचत जो है वो आर्थिक सुरक्षा का साधन है स्वयं एवं आश्रितों के लिए। थर्ड क्वेश्चन है, सरकारी कर्मचारी को सेवानिवृत्ति के उपरांत प्राप्त होता है, क्या प्राप्त होता है? पेंशन प्राप्त होती है। फोर्थ है, संचयिका जमा खाता क्या है? संचयिका जो जमा खाता होता है वो स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए होता है। स्कूल जाने वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए संचयिका बचत खाता होता है। फाइव क्वेश्चन है, किसी शुभ अवसर पर दिया जाने वाला चेक कौन सा होता है? तो किसी शुभ अवसर पर दिया जाने वाला जो चेक होता है वो उपहार चेक होता है। सिक्स क्वेश्चन है, बैंक में खाता खोलने की न्यूनतम रकम कितनी होती है? तो पाँच सौ रुपये होती है। सेवन क्वेश्चन है, बचत करना आवश्यक है। क्यों बचत करना आवश्यक है? संकटकालीन समय के लिए। एट क्वेश्चन है, बचत का मुख्य उद्देश्य है। बचत का मुख्य उद्देश्य क्या है? भविष्य की सुरक्षा है।
नाइन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु पूंजी नहीं है? इसमें कौन सी है जो जैसे दस रुपए के नोट हैं, फैक्ट्री भवन है, टैक्सी है, लेकिन जो औजार है वो पूंजी नहीं है। टेन क्वेश्चन, बचत सुरक्षित रखने का प्रमुख साधन क्या है? बचत अगर आप सुरक्षित रखते हैं तो आपको बैंकों में जमा करना होगा पैसा। इलेवन क्वेश्चन है, किसान विकास पत्र बचत योजना है कहाँ की है? जीवन बीमा बैंक की नहीं, ये डाकखाने की है। किसान विकास पत्र जो है वो डाकखाने में आपको मिलेगा। ट्वेल्व क्वेश्चन, बचत का मुख्य प्रयोजन क्या है? बचत का जो मुख्य प्रयोजन है वो है भविष्य के लिए आवश्यक व आकस्मिक जो भी वह है वह के लिए है। थर्टीन क्वेश्चन है, बचत की आवश्यकता। बचत की आवश्यकता क्यों है? भविष्य के आकस्मिक खर्चों के लिए। तो यहाँ पर ये सेकंड चैप्टर कंप्लीट होता है टेंथ क्लास का। आ, तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे जो भी मैं पढ़ाऊँ वो आप तक ईजिली आपको मिल सके। Thank you.